आधा एकर जमीन नाम करवाने के दबाव से आहत होकर गाउं नौरंगा बास राजपुतान निवासी किसान निखेतों में खुद को आग लगा कर जान दे दी। जूजू कलान थाना पुलिस ने मौके पर पहुचकर शब को कबजे में ले लिया और पोस्पार्टम के लिए सिविल अस्पताल में भेजतो हुए कारवाई शुरू कर दिये। वही परिजनों का आरोप है कि जमीनी विवात के चलते पड़ोसियों द्वारा जिंदा जलाने की गितम की दीती। दबाव में आकर आत्मत्या की है। कि दौनों पक्षों में काफिस हमें से आदा एकर जमीन को लेकर विवात चल रहा था। इसी के चलते दौनों पक्षों में कई बार जगड़ा भी हुआ। बुदवार, साएं, खेतों में बाक सिंग का शब जली अवस्ता में पड़ा मिले तो परिज़ों ने पड़ोसी परी आत्मत्या करने का दबाव बनाने का आरोप लगाया है। हाला कि पुलिस का कहना है कि किसान ने जमीन नाम करवाने से आहत होकर स्वयम आग लगा कर जान दी है। जाच अदिकारी, S.I.A. अनिल कुमार ने बताया कि इस सबन में दो लोगों के खिलाब आत्मत्या करने पर मजबूर करने का मुकदमा दर्च करते हुए जाच शुरू कर दी है। जाच शुरू ने उनको पिछे की साइड कपजा दे रखा था। और ये जोग इंदर चाच शुरू के लिए बोल रहा है कि मैं अन रोड कपजा लूँगा। इस वज़य से बाबा को बार बार टोर्चर किया इन्होंने और बाबा ने जाच शुरू किया और बाबा ने चा उनकी बनाने के लिए वो गई रखा था इंट और सिमेंट वगेरा तो उन्हों ने तीन दिन पहले वहां पर आके जैसी बी से उनकी जोपड़ी उचाड़ दी वहां से और जिंदा जलाने की दमगी दे गए जिन्हों ने बैके मारे वह सुचना मिली थी कि गाउं नौरंगा बाश राजपूतान खेतों में एक वेक्ति की जली वही अवस्ता में डेड़ बोड़ी पड़ी है जो पुलिस नमोका पर जाकर देख्या तो बाग सेंग नाम के वेक्ति की डेड़ बोड़ी थी परीजनों ने बैन दिया है कि वही इनोंने मेहंदर और जोगंदर पुलिस कारवाई कर रही है तत्तों गया दार पर जो विशन होता है ने मानुशार कारवाई की जाए है फिलाल तिनसुचा चो तिसाइफ पीशी के तैत मामला दरज कर लिया गाए है ताजा और रोचा खबरों के यूँ ही जुड़े रहे हमारे साथ और हां हमें सब्सक्राइब करना ना भूले नीचे दिये बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें